हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Realme P1 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन से ना conference call kaise kare सकते हैं। आज की इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, conference call करने के लिए सबसे पहले आपको मोबाइल फ़ोन का ना डायल पैड ओपन कर लेना है, ठीक है ना। ये डायल पैड ओपन कर लीजिए। अब यहाँ पर आपको जो ना कोई भी एक नंबर यहाँ पे पहले तो डायल करना है। तो यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए मैं एक नंबर ये डायल कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, जब ये सामने वाला पर्सन जो है मेरी कॉल को रिसीव कर लेगा तो मैं आपको आगे का प्रोसेस ये समझाता हूँ, ठीक है। तो देखिए, ये जो पर्सन है इसने कॉल रिसीव कर लिया, काउंटिंग चलने लग रही है, ठीक है। तो जब ये काउंटिंग यहाँ पे रन, रनिंग होने लगेगी ना, अब आपको देखिए नीचे ऑप्शन शो हो जाता है ऐड कॉल। ऐड कॉल का ये जो ऑप्शन है ना, प्लस का सिंबल बना हुआ है, तो इसे आपको ऐड कॉल पे टैप करना है। तो आपका फिर से यहाँ पर जो है डायल पैड दोबारा आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अब आपको करना यह है कि आपको है ना कोई दूसरा नंबर यहाँ पे डायल कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एग्जाम्पल के लिए कस्टमर केयर नंबर डायल कर लेता हूँ, ठीक है। अब देखिए, जब ये दूसरा पर्सन भी जो है ना कॉलिंग को रिसीव कर लेता है, जब काउंटिंग चलने लगती है, तो आपका नीचे की साइड है ना एक ऑप्शन शो हो जाता है मर्ज कॉल। मर्ज कॉल ध्यान रखिएगा, मर्ज कॉल का ये ऑप्शन शो होगा, मर्ज कॉल पे टैप करना है। तो यहाँ पर आपकी जो ये कॉल है ना, ये कॉन्फ ये conference call में इस तरीके से बदल जाती है, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से आप जो ना अपने मोबाइल फ़ोन में conference call कर सकते हैं। अब मैं इसके बारे में थोड़ा डिटेल में समझा देता हूँ। देखिए दोस्तों, conference call करने से ये होता है कि कोई भी पर्सन जो है, जो नंबर आपने डायल किया है ना, दोनों नंबर, तो उन दोनों में से कोई भी पर्सन जो है होल्ड पे नहीं रहता है, ठीक है। तो आप conference call में एक ही साथ जो है कई लोगों से बातें कर सकते हैं। जैसे मैंने ये दो नंबर डायल किया है, तो ये अगर मैं कुछ भी बोलूँगा तो इन दोनों को सुनाई देगा, ठीक है। अगर सामने से भी कोई कुछ भी एक पर्सन बोलेगा तो हम बाकी के दोनों जनों को सुनाई देगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो कोई भी पर्सन होल्ड पे नहीं रहता है, और ऐसा भी नहीं है कि conference call में आप सिर्फ दो ही नंबर डायल कर सकते हैं, आप चाहे तो यहाँ पे मोबाइल नंबरों की संख्या को बढ़ा सकते हैं। आपको करना क्या है, सिर्फ इसे सिंपल ऐड कॉल पे टैप करना है और यहाँ पे तीसरा नंबर डायल करना है, उसे मर्ज पे टैप कर देना है, मर्ज कॉल पे, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो कॉलिंग की संख्या बढ़ा सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों मैंने अभी तक जो है छह से सात लोगों से एक साथ जो है conference call पे बात कर रखी है, ठीक है ना। तो फाइनली मैंने आपको ये बता दिया है कि इस तरीके से आप जो है conference call कर सकते हैं अपने मोबाइल फोन में, ठीक है।